पाषाणकालीन भतीजा। अपने ही बादलों से नहाती हुई धरती पर जिस लड़के का कोई नाम नहीं था पाषाण काल में, वह अब मेरा भतीजा है। अपने ही बादलों से नहाती हुई धरती पर जिस लड़के का कोई नाम नहीं था पाषाण काल में, वह मेरा भतीजा है। उससे मैंने पूछा कि संवत्सर क्या बजा? उससे मैंने पूछा कि संवत्सर क्या बजा? धीरे से उसने कहा सात पैंतीस। धीरे से उसने कहा सात पैंतीस और फिर जोर से चिल्ला पड़ा, नहीं चाचा छः पैंतीस। इस प्रकार ठीक एक घंटा बच जाने के बाद नील नदी से सिंधु नदी के बीच, इस प्रकार ठीक एक घंटा बच जाने के बाद नील नदी से सिंधु नदी के बीच मुझे कहीं जाना था, शायद दर्जी के यहाँ या वहाँ जहाँ कहीं कीमतों में भारी छूट की घोषणा थी। पेड़ की खाल सींचते खींचते जब पशुओं की खाल खींचने लगा था, पेड़ की खाल खींचते खींचते जब पशुओं की खींचने लगा था Uttar Paashan kaal में, तब जो नंगा आदमी नदी तट की गुफा में आग के प्रथम दर्शन से मरा था, अब वह दर्जी है। मगर माचिस, मोमबत्तियां और ढिबरी भी बेचता है। बाल की खाल से पता चला कि पाषाण काल का घनिष्ठ दोस्त धातुकाल में मेरी हजामत बना रहा है और मैं उसका ग्राहक हूं। खाल की जगह अब मेरे पास एक कपड़े का टुकड़ा था जिसकी मुझे आधुनिक काल में कमीज सिलवानी थी। मैंने मन ही मन कमीज के कपड़े को इतना ताना इतना कि कम से कम एक रुमाल तो मज़े से निकल आना चाहिए। एक में से दो दो खुशियां लेना, एक में से दो दो खुशियां लेनी ज़रूरी थी अत्याधुनिक काल में। अगर रुमाल ज़रूरी हो, दर्जी ने कहा, तो आप इसका अंडरवियर बनवाएं, तब भी आपके पास दो चीज़ें होंगी, पर वे दो चीज़ें नहीं जो आप चाहते हैं, बल्कि वे दो चीज़ें जो इसमें बन सकती हैं। इस तरह मुझे कमी में से अपनी खुशियां खोजनी थी, इसलिए इसीलिए दूर करने के बजाय मैं कमी बढ़ा रहा था। इस तरह मुझे कमी में से अपनी खुशियां खोजनी थी, इसीलिए दूर करने के बजाय मैं कमी बढ़ा रहा था। एक कमीज़ के लिए उस कपड़े में कोई कमी नहीं थी, समय में समय की कमी के तरह थी कमीज़ के कपड़े में रूमाल की कमी। तभी मेरा भतीजा संवत्सर आया।
तभी मेरा भतीजा संवत्सर आया, चाचा अब सात पैंतीस बजे हैं बताया। सोच रहा हूँ कि मैंने आज क्या बचाया, मनोबल, समय, रुमाल या उत्तर आधुनिक काल। सोच रहा हूँ कि मैंने आज क्या बचाया, मनोबल, समय, रुमाल या उत्तर आधुनिक काल।